मेष लग्न के हीरो को जानते हैं। देखिए, मेष लग्न का जो हीरो है वो सूर्य है। अगर सूर्य को यहां पर मजबूत किया जाए तो हर तरह की सफलता मिल सकती है। साथ ही साथ हमेशा अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखा जा सकता है। अपनी कुंडली के सूर्य को प्रबल करने के लिए आप नित्य प्रातः सूर्य को अगर जल चढ़ाएं तो निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। वृष लग्न, वृष लग्न का जो हीरो है, जो नायक है, वो शनि है। शनि मजबूत रहे तो वृष लग्न वालों की हर समस्या का समाधान हो जाता है और शनि को ठीक रख के धन और सेहत की समस्या से बच भी सकते हैं। शनि को बेहतर करने के लिए हर शनिवार को पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। मिथुन लग्न, मिथुन लग्न का जो हीरो है वो शुक्र है। शुक्र को ठीक रख करके आप अपनी सोच को ठीक रख सकते हैं, साथ ही साथ जीवन में आर्थिक मजबूती पा सकते हैं। तो अगर आप शुक्र को बेहतर करना चाहते हैं तो भगवान शिव की उपासना करें, एक हीरा या एक ओपल जरूर पहने, आपको लाभ। अब जानते हैं कि कर्क लग्न का हीरो कौन है। कर्क लग्न की कुंडली का हीरो होता है मंगल। अगर मंगल ठीक है तो सब ठीक रहता है, खास तौर से दुर्घटनाओं से और स्वास्थ्य की समस्याओं से रक्षा होती है और व्यक्ति जीवन में कम प्रयास करके सफलता पा जाता है। इसलिए मंगल को बेहतर करने के लिए कर्क लग्न वालों को हनुमान जी की उपासना जरूर करनी चाहिए। सिंह लग्न, सिंह लग्न का भी जो हीरो है वो मंगल है। ये हर तरह के उतार चढ़ाव और संघर्ष से बचा लेता है और इसकी कृपा से आपका प्रभाव बढ़ता जाता है। तो अगर आपका सिंह लग्न है और मंगल को अच्छा करना चाहते हैं तो जितना संभव हो हनुमान जी की उपासना करें, आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कन्या लग्न, कन्या लग्न का जो हीरो है वो है बुध यानी मरकरी। बुध को मजबूत करके career और व्यक्तित्व का बेहतर वरदान मिल सकता है और व्यक्ति बहुत धनवान हो जाता है। अगर आपका लग्न कन्या लग्न है और आपको फायदा चाहिए तो भगवान कृष्ण की या भगवान विष्णु की उपासना करें, आपको निश्चित रूप से लाभ। जानते हैं कि तुला लग्न की कुंडली का हीरो कौन है। तुला लग्न की जो कुंडली है इसका हीरो होता है शनि।
शनि अगर बेहतर हो तो व्यक्ति जीवन में बहुत सफलता पाता है और जीवन में किसी भी चीज का अभाव नहीं होता। इसलिए शनि को बेहतर बनाइए। शनिवार को अन्न का या भोजन का दान करिए, आपको फायदा जरूर होगा। वृश्चिक लग्न। वृश्चिक लग्न के लिए बृहस्पति हीरो है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। वृश्चिक लग्न में बृहस्पति को ठीक रख करके धन, संतान और ज्ञान का वरदान मिल सकता है। इसलिए आप बृहस्पति को अच्छा करिए। एक पीला पुखराज सोने या पीतल में तर्जनी उंगली में बृहस्पतिवार को सवेरे पहनिए, आपको लाभ होगा। धनु लग्न। धनु लग्न का जो हीरो है, जो नायक है, वो सूर्य है। सूर्य को ठीक रख करके जीवन के संघर्ष को कम किया जा सकता है। अगर आप सूर्य को ठीक रखें तो भाग्य हमेशा आपकी सहायता करेगा। और सूर्य को ठीक रखने के लिए एक तो सूर्य भगवान को जल दें, दूसरा सूर्य भगवान के सामने हनुमान चालीसा का पाठ। जानते हैं कि मकर लग्न की कुंडली का हीरो कौन है? मकर लग्न की कुंडली का हीरो होता है शनि। शनि से ही इनको विद्या, career और धन की प्राप्ति होती है और शनि ही इनका स्वास्थ्य ठीक रख सकता है। इसलिए शनि को बेहतर करने के लिए शनि मंत्र का जप करें तो बहुत अच्छा होगा और जहां तक संभव हो शराब और नशे से परहेज करें। कुंभ लग्न। कुंभ लग्न का जो हीरो है, जो नायक है, सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है, वो होता है शुक्र। और शुक्र के कारण ये career की ऊंचाइयों को छू पाते हैं और हर तरह की मानसिक समस्याओं से बचे रहते हैं। आपको करना ये चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा सफेद वस्त्र पहनिए और जितना संभव हो भगवान शिव की उपासना कीजिए, आपको लाभ होगा। मीन लग्न। मीन लग्न का जो हीरो है, जो नायक है, वो चंद्रमा है। सबसे अहम है मीन लग्न में। चंद्रमा की वजह से ही ये ज्ञानी होते हैं, शानदार होते हैं और जीवन में सफल होते हैं। चंद्रमा की वजह से ये अच्छा career और अच्छी संपत्ति पा सकते हैं। इसलिए मीन लग्न वालों को एक मोती चांदी में बनवा के सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में सोमवार की रात को पहनना चाहिए।